Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों सबसे पहले यार कैसे हो आप सभी लोग, कमेंट करके बता देना यार। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे तरीके से होंगे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि हमारा इलेवेंथ स्टैंडर्ड का जो वीडियोस है बहुत अच्छे तरीके से हम लोग कंटिन्यूस कर रहे हैं। और आप लोग के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा कि कंटिन्यूस जो आपका डिमांड आ रहा था इलेवेंथ स्टैंडर्ड के केमिस्ट्री का, तो उसको भी मैंने खुद ने स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि जैसा मैंने रीज़न उसी में बता दिया कि बहुत सारी चीज़ें हैं, लोड काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन फिर भी हमें मैनेज करना है और बहुत सारी चीज़ें हम ला रहे हैं सिक्स स्टैंडर्ड से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो मेहनत हम कर रहे हैं दोस्तों, इसका फल एक ना एक दिन आप जरूर से दोगे और हमारे चैनल को मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करोगे और प्यार दिखाओगे। आप लोग के ब्लेसिंग्स की जरूरत है दोस्तों। कभी-कभी ऐसा होता है कि हेल्थ डाउन हो जाती है, कंटिन्यूस रोज छः छः सात सात वीडियोस बनाना, रिकॉर्ड करना, ठीक है ना, तो कभी-कभी हालत ख़राब हो जाती है। लेकिन यार आप लोग का जो प्यार और सपोर्ट जो कंटिन्यूस मिलता है ना, इसके वजह से एनर्जी अपने आप आती है। तो इसी प्रकार का प्यार और सपोर्ट हमेशा बनाए रखना दोस्तों। और आप लोग के लिए हम ऐसे ही जितना हो सके आप लोग को, आपको, आप लोग के लिए मेहनत करेंगे और आप लोग को एक अच्छी ऊंचाई पोजीशन पे पहुंचाने का पूरा प्रयत्न करेंगे, पूरा ट्राई करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बोला eleventh standard chemistry also start हो गया, तो जरूर से वहां पे सपोर्ट करना। और आप लोग के लिए एक छोटा सा गुड न्यूज़ ये है कि एक नया YouTube channel, I am planning to launch a new YouTube channel जो कि बहुत इफेक्टिव होगा आप सभी बच्चों के लिए, लगभग छोटे से छोटे, बड़े से बड़े, मिडल मिडल और कोई एकदम एल्डर भी है जो पास आउट हो चुका है, जो पढ़ाई भी कंप्लीट कर चुका है ना, उनके लिए भी बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। एक ऐसा नॉलेजेबल चैनल क्रिएट करने वाले हैं दोस्तों जिसमें आपको बहुत मजा आने वाला है। तो उसके लिए जरूर से सपोर्ट करना। बहुत जल्दी स्टार्ट होगा, इसका अनाउंसमेंट मैं करने वाला हूँ लाइव सेशन लेके बहुत जल्दी, लेकिन जब भी मैं करूँगा तो आप लोग का सपोर्ट चाहिए। एक हिंट मैंने देके रखा है कि बहुत जल्द आएगा, लेकिन कब आएगा वो मैं बता दूंगा, ठीक है, टेंशन मत लेना। और साथ ही में आप मुझे Instagram पे फॉलो करना ना, यहाँ पे आपको अपडेट्स वगैरह क्या होती है मेरे लाइफ में, हमारे चैनल के बारे में पता चल जाती है। Instagram पे कनेक्ट हो जाओ, मुझको मुझको यहाँ पे फॉलो कर लो, ये लिंक है डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, जरूर से फॉलो कर लेना, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो आपको याद होगा कि जो Kingdom Plantae है, ये जो चैप्टर की शुरुआत जो हमने की थी, ये बहुत बड़ा चैप्टर है। अगर देखा जाए तो पूरा Kingdom Plantae के बारे में पढ़ाया जा रहा है इसके अंदर। और Kingdom Plantae के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, हमने डिस्कस किया था कि जो किंगडम प्लांट होता है ना, ये लगभग दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक है आपका क्रिप्टोगैम्स, ये हमने पढ़ लिया, और दूसरा है फैनोरोगैम्स, ठीक है। अब आपको मैं बता दूं कि हमने इसके पहले के जितने भी लेक्चर्स पढ़े, आज पांचवा लेक्चर है, इसके पहले के चार लेक्चर पढ़े दोस्तों। तो starting from the conceptual knowledge and till the topics हमने सब चीज कंप्लीट किया हुआ है। क्रिप्टोगैम्स क्या होता है पूरा अच्छे तरीके से पढ़ाया, उसके बाद उसके अंदर नॉन वैस्कुलर प्लांट्स क्या होता है, वैस्कुलर प्लांट्स होता है, इसके बारे में मैंने बताया। और जो नॉन वैस्कुलर प्लांट्स था उसका जो थैलोफाइटा था, थैलोफाइटा के अंदर भी तीन टाइप थे, ठीक है ना, हमने पढ़ा था तीनों टाइप के algae, green algae, brown algae और रेड अलगी, ये पढ़ लिया था। फिर ब्रायोफाइटा जिसको एम्फीबियन ऑफ द प्लांट्स कहते हैं, ये भी पूरा डिटेल में हमने पढ़ लिया। उसके बाद जो वैस्कुलर प्लांट का टाइप है जिसको बोलते हैं टेरिडोफाइटा, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। मतलब यहां तक हमारा पूरा का पूरा क्रिप्टोगैम्स का जो पोर्शन है, आधा हिस्सा, ये हमने पूरा कंप्लीट कर दिया इस चैप्टर का। और आज से हमारा जो लेक्चर नंबर फाइव है जो है ना आज का, इससे हम लोग स्टार्ट करने वाले वैस्कुलर प्लांट्स के बारे में। क्या होता है वैस्कुलर प्लांट? जैसे मैंने आपको बताया था, vascular plants is nothing but जिसके अंदर जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट होता है, xylem is present with the tracheids and phloem with the sieve cells, ये मैंने ऑलरेडी बताया था आपको। तो जाइलम फ्लोएम क्या है, that is the vascular bundles, vascular tissues है। तो अगर वो प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट रहेंगे तो वो टाइप के प्लांट्स को हम लोग क्या बोलेंगे, वैस्कुलर प्लांट्स बोलेंगे। अब ये जो वैस्कुलर प्लांट्स है ना, इसके भी दो हिस्से हैं, एक है आपका जिम्नोस्पर्म, दूसरा है एंजियोस्पर्म। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे होंगे जिम्नोस्पर्म के बारे में, पूरा का पूरा जिम्नोस्पर्म आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। फिर एक और लेक्चर आएगा जिसमें हम लोग एंजियोस्पर्म पढ़ेंगे और उसके दोनों टाइप मोनोकोटिलेडॉन एंड डाइकोटिलेडॉन, ये दोनों हम लोग कंप्लीट करेंगे। बस एक ही लेक्चर और कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आज के इस लेक्चर में हम लोग सिर्फ पढ़ने वाले हैं जिम्नोस्पर्म के बारे में कि क्या होता है जिम्नोस्पर्म, क्या क्या उसके फीचर्स होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, और अगर उसके कुछ टाइप है तो क्या है, एग्जांपल्स है तो क्या है, ये सभी चीज आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो बस ये वीडियो को एंड तक आप लोग देख लेना, पूरा टॉपिक जिम्नोस्पर्म का क्लियर हो जाएगा। ठीक है, शुरुआत करें, चलिए। तो सबसे पहले बात जिम्नोस्पर्म होता क्या है। अगर मैं बात करूं जिम्नोस्पर्म की, बहुत साधारण सा इसका डेफिनेशन है। क्या बोलते हैं जिम्नोस्पर्म? जिम्नो का मतलब होता है नेकेड और स्पर्म का मतलब होता है सीड, ये याद रखना। जिम्नो का मतलब होता है नेकेड और स्पर्म्स का मतलब होता है सीड। यानी कि अगर हम बात करें कि जिम्नोस्पर्म का मीनिंग क्या हो गया दोस्तों, नेकेड सीड वाला प्लांट। नेकेड सीड का मतलब क्या हो गया? नेकेड का मतलब हम लोग बोलते हैं नंगा। अब ये बोलने में अच्छा नहीं लगता है मुझे, थोड़ा वल्गर लगता है, ठीक है ना। तो नंगा जो है ना, ये नंगा सीड मतलब क्या होता है, नेकेड सीड, ठीक है। नंगा seed is nothing but what, naked seed. मतलब ये जो सीड है ना, समझ लो कोई सीड है तो ये सीड के ऊपर जो कवरिंग होती है किसकी होती है दोस्तों, फ्रूट की। क्या होती है दोस्तों, फ्रूट की जो कवरिंग होती है। समझ लो कि ये आपका एप्पल है, ठीक है ना, ये आपका एप्पल है, तो फ्रूट की जो कवरिंग है वो नहीं है यहाँ पे, कहीं ना कहीं आपकी सिर्फ सीड आएगी लेकिन उसके ऊपर जो कोटिंग आनी चाहिए, फ्रूट बनना चाहिए, वो नहीं बनता है। इसीलिए ये जो टाइप का है जिम्नोस्पर्म, ये एक्चुअली फैनेरोगैम्स कैटेगरी का है। फैनेरोगैम्स मतलब आपको पता है फ्लावरिंग प्लांट, एंड फ्लावर आता है तो फ्रूट भी आता है, लेकिन ये जो टाइप का प्लांट है इसमें फ्लावर ही आते हैं, फ्रूट नहीं आता है, बस सीड आता है, सीड के ऊपर कवर नहीं है, that is nothing but naked seed. समझ में आ गया? बहुत सिंपल सा साधारण सा डेफिनेशन था इसका, समझ में आ गया होगा आपको। अब ठीक है, ये हो गया नेकेड सीड के बारे में, जिम्नोस्पर्म के बारे में। अब ये जो जिम्नोस्पर्म का जो कैटेगरी है ना, ये मेजर प्लांट है, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो हायर प्लांट्स में कंसीडर किया जाता है, मेजर प्लांट है, बड़ा प्लांट होता है ये। और इसका जो ग्रुप है ये फैनेरोगैम्स के अंडर में आता है, और ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है phanerogams are divided into two parts, that is gymnosperm and angiosperm. तो जिम्नोस्पर्म भी क्या है, एक बहुत अच्छा मेजर प्लांट है जो फैनेरोगैम्स के कैटेगरी में आ जाता है, और लगभग सत्तर टाइप के जीनस, जेनरा, स्पीसीज, सत्तर टाइप के जीनस प्रेजेंट है, और लगभग एक हजार टाइप के स्पीसीज जिम्नोस्पर्म के पूरे वर्ल्ड के अंदर प्रेजेंट है दोस्तों। पूरा जो हमारा वर्ल्ड है, जितने भी देश होंगे सभी को अगर हम कंसीडर किया जाए, ठीक है, तो सत्तर टाइप के जीनस के कैटेगरी है। जीनस जो होता है पता है, जीनस स्पीसीज, ये हमने चैप्टर नंबर टू में डिस्कस किया था, आपने पढ़ लिया होगा अच्छे तरीके से। तो सेवेंटी जीनस के टाइप है और स्पीसीज के कितने टाइप है, एक हजार से ज्यादा टाइप है जिम्नोस्पर्म के पूरे वर्ल्ड में। लेकिन पूरे वर्ल्ड की बात क्यों करेंगे हम, ये तो इंडिया की भी बात करनी है। तो इंडिया की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में लगभग सोलह टाइप के जेनरा है, ठीक है, जेनरा नॉट जनरल, ठीक है, सोलह टाइप के जेनरा है और लगभग तिरपन टाइप के, थ्री टाइप के स्पेसीज हमारे इंडिया में प्रेजेंट है, मौजूद है। अगर आप काउंट करने जाओगे, वैसे आप कहीं पे बोटानिकल गार्डन चले गए या फिर कभी ऐसा हर्बेरियम वगैरह होता है, ऐसे कई सारे प्लांट्स के भी चीजें होती है। जैसे आप जूलॉजी जाते हो ना, जूलॉजिकल पार्क जाते हो हमारे प्लांट्स एनिमल्स के बारे में पढ़ने के लिए, वैसे प्लांट्स के लिए भी बहुत सारे हर्बेरियम होता है, बोटानिकल गार्डन्स होते हैं। ये सब चीज हमने फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस किया था। वहां पे जब भी मौका मिले तो विजिट करो, आपको प्लांट्स के बारे में स्टडी करने मिलेगा। अगर आपको रुचि है, अगर आपको इंटरेस्ट है प्लांट्स के बारे में पढ़ना, जिसको बॉटनी बोलते हैं हम लोग, तो डेफिनेटली आप वो चीज कर सकते हो। तो हमारे इंडिया में लगभग 53 टाइप के स्पीसीज और लगभग 16 टाइप के जिनरा प्रेजेंट है, किसके, जिम्नोस्पर्म्स कैटेगरी के प्लांट के। समझ में आ गया? अब यहां पे बात करें कि जनरली क्या होता है कि जो जिम्नोस्पर्म्स है ना, हमेशा हरे भरे होते हैं, एवरग्रीन, नाम देखो एवरग्रीन होते हैं, मतलब हमेशा आपको ना जहां पे भी देखेंगे ना ये ग्रीन कलर के दिखेंगे। अब जैसे कि ये एग्जांपल है साइकस, ये साइकस का आपने देखा होगा एक छोटा सा यहाँ पे स्टेम होता है उसका, ये दिख रहे हो आप, ये छोटा सा स्टेम है, और यहाँ पे आप देखोगे तो ये पूरा जो प्लांट है ना ये नारियल के पेड़ जैसा दिखता है, लेकिन छोटा होता है, ऐसा समझ मत लेना। और आप बोलोगे कि सर ये खजूर का पेड़ है क्या, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, साइकस एक अलग प्रजाति का ही पेड़ है। देखो छोटा सा है, ग्राउंड से देखो कितना छोटा है, ग्राउंड से बहुत छोटा है, ठीक है, बहुत छोटा टाइप का पेड़ होता है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर दिखने में नारियल का पेड़ या फिर खजूर का पेड़, सुपारी का पेड़ उस प्रकार का दिखता है, लेकिन वो है ही नहीं, ये अलग है, ये साइकस का प्लांट है। तो आप यहां पे देखोगे कि ये पूरा का पूरा क्या है, पूरा ग्रीन इन कलर है। अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये पूरा का पूरा ग्रीन इन कलर है, इसका मतलब ये क्या हो गया, एवरग्रीन है। और मोस्टली जो भी जिम्नोस्पर्म के जो कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं ये हमेशा एवरग्रीन ही होते हैं। साथ ही में ये श्रब्स होते हैं, श्रब्स मतलब छोटी छोटी झाड़ीदार जो प्लांट होते हैं ना, आपने देखा होगा एक पेड़ होता है बहुत बड़ा होता है, बड़े बड़े स्टेम होते हैं, जैसे बनियान ट्री हो गया, अशोका ट्री हो गया, बड़े बड़े हाइटेड हाइटेड होते हैं, मैंगो ट्री देख लो कितने बड़े बड़े होते हैं। लेकिन ये जो होते हैं ना ये ट्री नहीं है, ये क्या है, श्रब्स है। मतलब ट्री बोलेंगे लेकिन ये श्रब्स होते हैं, छोटे होते हैं। श्रब्स मतलब कांटेदार, झाड़ीदार, इस प्रकार के ये प्लांट्स होते हैं, ठीक है। साथ ही में वुडी ट्री होता है, मतलब इनका जो स्टेम होता है ना लकड़ी होता है। जैसे कुछ बनी, बनाना देख लो, बनाना भी एक प्लांट है, बनाना केले का पेड़, लेकिन उसके अंदर वुड नहीं होता, लकड़ा नहीं होता, वो पूरा पत्ती से बना हुआ है। उसका स्टेम भी ना काटोगे ना पता चलेगा पत्ती है, लीफ से बना हुआ है, लेकिन इसके अंदर वुड प्रेजेंट होता है। तो ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है ना, ये पूरा पार्ट जो स्टेम का है, ये पूरा क्या है, वुड है। किससे बना हुआ है, लकड़ी से बना हुआ है, पूरा का पूरा वुडी ट्री है ये, ठीक है। और उसके ऊपर एक जो शेप आता है, जो उसका लीव्स का जो शेप आता है वो क्राउन जैसे आता है, जैसे ताज होता है ना किसी का, मुकुट, रानी महारानी पहनती थी मुकुट, उसको बोलते हैं क्राउन लीव्स, ठीक है ना, क्राउन शेप लीव्स। तो उस प्रकार के लीव्स उसके अंदर आते हैं। और जनरली जैसे मैंने बोला कि ये क्या है, नेकेड सीड है, मतलब सीड के ऊपर कवरिंग नहीं है, तो seeds are not covered by fruit, मतलब यहां पे जो भी सीड्स आए हैं इनके ऊपर फ्रूट्स का कवरिंग नहीं आया हुआ है, that is a naked seed बोलते हैं इसको, नेकेड सीड, इसके लिए इसका नाम जिम्नोस्पर्म रखा गया है। और ये क्या होते हैं, they are the vascular plant. Starting में नहीं बताया मैंने कि फैनेरोगैम्स है, फैनेरोगैम्स के अंदर वैस्कुलर टाइप है, वैस्कुलर के अंदर आप पढ़ रहे हो जिम्नोस्पर्म। तो ये जो कैटेगरी के प्लांट्स होते हैं, चाहे आप जिम्नोस्पर्म ले लो चाहे आप एंजियोस्पर्म ले लो, ये जितने भी कैटेगरीज होते हैं, खासकर अभी हम लोग जिम्नोस्पर्म पढ़ रहे हैं ना, तो ये क्या होते हैं, ये होते हैं वैस्कुलर प्लांट्स। और क्यों होते हैं vascular plants, because xylem and phloem इनके अंदर प्रेजेंट होता है। जाइलम प्रेजेंट होता है ट्रेकिड्स के साथ, ठीक है, और जो फ्लोएम होता है वो सीव सेल्स के साथ प्रेजेंट होता है। ये आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं मैं, ठीक है। तो xylem is present with tracheids and phloem is present with the sieve cells. तो ये वैस्कुलर बंडल्स, वैस्कुलर टिश्यूज इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, that's why it is called as the vascular plants. And ये जो प्लांट बॉडी होती है ना, इसकी इसकी जो प्लांट बॉडी होती है, जो जिम्नोस्पर्म कैटेगरी की होती है, ये क्या होती है, स्पोरोफाइट होती है। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो डिप्लॉइड मल्टी सेलुलर स्टेज होता है इसका, ठीक है, डिप्लॉइड मल्टी सेलुलर स्टेज होता है। साथ ही में आप बोल सकते हो कि स्पोर फॉर्मेशन कर रहा है ये, ठीक है ना, स्पोर फॉर्मेशन कर रहा होगा ये, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं स्पोरोफाइट है तो स्पोर फॉर्मेशन कर रहा है, that is a diploid multicellular stage. अब यहां पे इसके अंदर मल्टीसेलुलर स्टेज प्रेजेंट है, स्पोरोफाइट तो हो रहा है, लेकिन इनकी जो बॉडी है अगर मैं बात करूं तो ये डिफरेंशिएट हो रही है रूट में, स्टेम्स में और लीव्स में। यानी कि एक प्रॉपर प्लांट जैसे डिवाइड होता है, उसके अंदर रूट्स भी आपको देखने मिलेंगे, जैसे कि डायग्राम में हम देखेंगे तो इसके नीचे जो जमीन है, जमीन के अंदर भी रूट्स भी प्रेजेंट आपको देखने मिल जाएंगे। ये आपको स्टेम दिख रहा है और ये उसकी पत्तियां भी आपको दिख रही है। मतलब कहीं ना कहीं प्रॉपर डिफरेंशिएशन जो होना चाहिए कोई भी प्लांट के अंदर वो है इसके अंदर, रूट भी है, स्टेम भी है और लीव्स भी है। करेक्ट है, समझ में आ रहा है? ओके। अब कुछ रूट ऐसे होते हैं, ये जो प्लांट्स है ना इसमें कुछ रूट ऐसे होते हैं ना जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप दिखाते हैं। क्या होता है symbiotic relationship? Chapter number one याद करो, मैंने बताया था, chapter number two I guess, उसमें अलगी और फंगस जब साथ में मिलते हैं तो क्या बनाते हैं, लाइकन्स बनाते हैं, और वो रिलेशनशिप को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। यानी कि इसकी जो जड़ें होती हैं, ये जो प्लांट होता है इसकी जो रूट्स होते हैं ना, कुछ कुछ रूट्स वो ऐसे होते हैं जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाते हैं, यानी कि इनका कुछ तो चक्कर चल रहा है भैया, ये जो रूट्स होते हैं, इनके जो जड़ होते हैं ना, इनका चक्कर चल रहा है कहीं पे, समझ लो, ठीक है ना, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप हो रहा है। लेकिन अब किसके साथ हो रहा है, तो एग्जाम्पल के तौर पे जो कोरलाइड रूट होता है साइकस प्लांट का, जैसे ये जो प्लांट है ना, इसका नाम क्या है, साइकस, तो इसका जो रूट है ना, इसको क्या बोलते हैं, कोरलाइड रूट। तो ये जो इसका जो कोरलाइड रूट जो है ना साइकस का, वो किसके साथ रिलेशनशिप में आता है, ब्लू ग्रीन एल्गी के साथ रिलेशनशिप में कभी-कभी आ जाता है, इसी को हम लोग सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोलते हैं। और साथ ही में एक और एग्जांपल है root of Pinus, Pinus tree भी होता है यहाँ पे, ये देख लो, this is known as the Pinus tree. तो ये पाइनस ट्री जो होता है इसके भी रूट्स होते हैं, जो रूट ऑफ पाइनस जो होते हैं ना वो एंडोफाइटिक फंगी, जिसको हम लोग माइकोरिजे बोलते हैं ना, ये हमने पढ़ा हुआ है माइकोरिजे, बहुत पहले के चैप्टर्स में पढ़े होंगे। तो माइकोरिजे के साथ, माइकोरिजे के साथ क्या बनाता है, ये अपना एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाता है। तो याद रखना किसका बात कर रहे हैं हम लोग, जिम्नोस्पर्म के कुछ रूट्स ऐसे होते हैं जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप अपनाते हैं, एग्जाम्पल्स के ये दोनों याद रखना। अब ये हो गया बात किसका, रूट का, रूट की बात हो गई। अब थोड़ा ऊपर चलेंगे, रूट के ऊपर क्या आता है, स्टेम। तो स्टेम की अगर मैं बात करूं तो स्टेम मोस्टली क्या होता है, स्ट्रेट होता है, एकदम खड़ा होता है, जैसे आप देखोगे इरेक्ट होता है एकदम, देखो एकदम स्ट्रेट, एकदम दिख रहा है, कहीं पे टेढ़ा मेढ़ा नहीं है, झुका हुआ नहीं है, ठीक है, एकदम स्ट्रेट स्टेम रहेगा, जो उसका तना रहेगा, जो स्टेम रहेगा एकदम स्ट्रेट रहेगा, इरेक्ट रहेगा, और साथ ही में इस ये पूरा सॉलिड का सॉलिड रहेगा और सिलेंड्रिकल शेप रहेगा। जैसे कि आप पता है ना सिलेंड्रिकल शेप मतलब क्या होता है, इस प्रकार का शेप होता है, सिलेंड्रिकल शेप, ठीक है ना, एकदम सीधा।
पाइप जैसा। तो सिलेंड्रिकल शेप प्रेजेंट रहेगा और इसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ भी देखने मिल जाती है, जो नॉर्मली इसके पहले के जितने भी प्लांट्स हमने देखे थे, ठीक है ना, थैलोफाइटा ब्रायोफाइटा, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ एब्सेंट था। क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि उसमें कैम्बियम प्रेजेंट नहीं था। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूँ कि कैम्बियम जो है ना वो प्रेजेंट है। यहाँ पे क्या है, कैम्बियम इज प्रेजेंट एंड इसी वजह से, कैम्बियम के प्रेजेंट होने के वजह से यहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ देखने हमें मिल जाता है। मतलब जिम्नोस्पर्म के अंदर क्या होता है, सेकेंडरी ग्रोथ होता है because of the presence of cambium, याद रखना, ठीक है। फिर स्टेम हो गया, स्टेम के बाद आएगा लीव्स। तो लीव्स की अगर मैं बात करूँ तो लीव्स जो होता है वो डायमॉर्फिक होता है। इसका मतलब कुछ ऐसे लीव्स होते हैं जो थोड़े स्केली होते हैं, स्केली मतलब चपटे रहेंगे, फ्लैट रहेंगे, थिन रहेंगे एकदम स्केली, या फिर फोलिएज टाइप के रहेंगे। फोलिएज टाइप का मतलब अगर मैं बात करूँ, फोलिएज लीव्स जो होते हैं ना वो जनरली ग्रीन होते हैं और नीडल शेप होते हैं, और इनका जब वो मतलब फॉल भी होता है, मतलब लीव का पतड़ पतझड़ बोलते हैं ना, पत्ती गिर जाती है एक कलर चेंज करने के बाद, तो वैसा भी होता है, फोलिएज लीव भी होता है। और इनके अंदर जो स्पोरोफाइट हमने बोला था ना, स्पोरोफाइट स्टेज है, यानी कि डिप्लॉइड मल्टीसेलुलर स्टेज है, तो ये जो स्पोर फॉर्मेशन जो होता है, स्पोर्स जो प्रोड्यूस होता है दोस्तों, वो दो टाइप के स्पोर्स से होता है। जैसे कि एक होता है मेल, दूसरा होता है फीमेल। तो मेल वाले को हम लोग बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल, यानी कि जो स्पोर्स प्रोड्यूस हो रहा है वो कौन प्रोड्यूस कर रहा है, माइक्रोस्पोरोफिल प्रोड्यूस कर रहा है, जो कि मेल का स्पोर्स है, और जो फीमेल का स्पोर्स जो प्रोड्यूस हो रहा है वो है मेगास्पोरोफिल। ये आपको दोनों को अच्छी तरीके से याद रख लेना है। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों? तो ये था पूरा का पूरा कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स किसके बारे में, जिम्नोस्पर्म के बारे में क्या होता है, विद एग्जांपल्स हमने एक्सप्लेन कर दिया। एग्जांपल्स आर साइकस हो गया, पाइनस हो गया, ये सब आप लर्न कर सकते हो, ठीक है ना। ये दो एग्जाम्पल भी याद रख लोगे तो भी इनफ है, ठीक है ना। Pinus tree, these are the some example etcetera डाल दो, ये आप लोग लर्न कर सकते हो, ठीक है। ये सब हो गया इसके बारे में, जिम्नोस्पर्म के बारे में। अब जिम्नोस्पर्म का ना एक छोटा सा ना इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी है, इसको भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो इकोलॉजिकल और we can say economic importance क्या है इसका, तो जनरली जो साइकस का जो प्लांट होता है, मतलब खासकर जिम्नोस्पर्म की बात कर रहे हैं, इसका एग्जांपल है साइकस। तो साइकस का इस्तेमाल होता है ऑर्नामेंटल प्लांट्स के तौर पर। ऑर्नामेंटल प्लांट्स मतलब किसी चीज को सजाने के लिए ऑर्नामेंट, जैसे हम लोग हार पहनते हैं सोने का वगैरह, वैसे ऑर्नामेंटल प्लांट्स मतलब ऑर्नामेंट्स के तौर पे इसका साइकस का जो लीव्स होता है इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही में जो पाइनस ट्री होता है उसका पाइन जो होता है ना, it is a source of pine wood. इसका जो लकड़ी होता है, आप देखोगे ये जो लकड़ी दिख रहा है आपको, ये बहुत अच्छा लकड़ी माना जाता है और इसका इस्तेमाल, लकड़ी का इस्तेमाल बहुत ही अलग अलग तरीके से किया जाता है। तो पाइन वुड यहां से निकाला जाता है लकड़ी काट के। साथ ही में पाइन रेजिन, आपको पता है ना कुछ गम जैसा चीज निकलता है। अगर आप देखोगे कि ये जो प्लांट्स होते हैं ना, इसमें मटका वटका लगा के ना कुछ गम जैसा चीज ना कलेक्ट किया जाता है, ठीक है ना, गम जैसा चीज उसको रेजिन बोलते हैं, उससे बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, रेजिन्स बनाए जाते हैं। साथ ही में एक ऑयल निकलता है, ऑयल बनाया जाता है इसके चीजों से, जिसको बोलते हैं टर्पेंटाइन ऑयल, बहुत फेमस ऑयल है टर्पेंटाइन, ठीक है। तो टर्पेंटाइन ऑयल इससे बनाया जाता है, तो ये बहुत ही अच्छा होता है, फायदेमंद है हमारे कमर्शियल पर्पस के लिए, यानी कि हमारे पैसों के हिसाब से, क्योंकि इसको बेच के पैसा कमाया जा सकता है, तो इसीलिए इसका ये इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जाता है, what is the economic importance of this particular gymnosperm, correct है।
समझ में आ गया दोस्तों? तो ये था ओवरऑल पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन ऑफ द जिम्नोस्पर्म, क्या होता है जिम्नोस्पर्म, कैसे होता है, फीचर्स क्या होता है, एग्जांपल्स क्या होता है और क्या क्या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, ये सभी चीज बता दिया। तो उम्मीद करता हूं जिम्नोस्पर्म आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। अब बचा है सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्म, और एंजियोस्पर्म के अंदर दो टाइप जिसको बोलते हैं मोनोकॉटिलेडॉन एंड डाइकोटिलेडॉन, ये दोनों चीज हम लोग पढ़ लेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आज का वीडियो इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। Thank you so much for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो अगर पसंद आया है, आपको अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.